राशन दुकान संचालक करते हैं घपला। शासन गरीब लोगों को खाना मिल सके इसलिए शासकीय योजनाओं के तहत पीडीएस के माध्यम से गेहूं और चावल सहित अन्य मोटा अनाज गरीबों के लिए राशन की दुकानों के माध्यम से उपलब्ध कराती है, लेकिन राशन की दुकान के विक्रेता राशन पर कालाबाजारी कर अपनी जेबों को हरी भरी करते हैं और इस अनाज को छोटे व्यापारी या अनाज मंडियों में बेचकर गरीबों के हक पर डाका डाल रहे हैं। जिले में कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर खुलेआम पीडीएस के अनाज की कालाबाजारी सामने आती रही है। ऐसे ही एक मामला सिरोंज तहसील का सामने आया है, जिसमें आरोन की तरफ से आ रही एक लोडिंग गाड़ी में भारी मात्रा में पीडीएस चावल पुलिस के द्वारा पकड़ाया गया है। लेकिन सवाल ये है कि जिस तरह से ये धड़ल्ले से कालाबाजारी चल रही है और राशन की दुकानों पर घोटाले हो रहे हैं, उन पर आखिर कार्यवाही क्यों नहीं हो पाती है और लगातार इस तरह की लापरवाही क्यों की जा रही है। न ही शासन के अधिकारी समय पर इनकी जाँच करते हैं। अधिकारियों की मिलीभगत से हो रही पीडीएस चावल की कालाबाजारी, समय पर राशन की दुकानों की जांच न होने, आवक जावक पर निगरानी न रखने से राशन विक्रेता कालाबाजारी को अंजाम देते हैं। लेकिन आज सिरोंज पुलिस को जानकारी मिली, पीडीएस चावल से भरी गाड़ी आरोन से सिरोंज आ रही थी, जिसे पुलिस ने पकड़ा। सिरोंज पुलिस ने कार्यवाही करते हुए पीडीएस चावल से भरी गाड़ी को गिरफ्त में लेकर जांच शुरू कर दी, जिसमें आरोन से सिरोंज आ रही लोडिंग बोलेरो MP 08 GA 4151 PDS चावलों से भरी गाड़ी को पकड़कर आगे कार्यवाही की जा रही है।
चावल की।
हाँ, ये बताया इसने जो चावल लाया आरोन से लाने बताया इसने, और ये बता रहा है कि जो है वो छोटी दुकान है मेरी, उपभोक्ताओं से ख़रीदा है। अब ये जांच का मुद्दा है, इसके बयान लिए जाएंगे और फिर आगे जो भी कार्रवाई होगी की जाएगी।
सर, उपभोक्ताओं से खरीद के ला सकते हैं चावल इकट्ठा करके?
उपभोक्ताओं के मसले में अभी जो है शायद आने वाले टाइम में कानून बन जाएगा, या तो उनके अगर पकड़ाते हैं तो राशन पात्रता पर्ची उनकी कैंसिल की जाए, क्योंकि शासन जो है 30 रुपये सब्सिडी दे रहा है, सब्सिडी दे रहा है खाने के लिए लोगों के लिए, उसको बेचने का अधिकार उनको भी नहीं है।
यहाँ पे जो बता रहे हैं कोई राशिद मंसूरी का, क्या वो हिस्ट्री शीटर है इस मामले में?
पिछली बार भी इसका चावल पकड़ाया था, कोर्ट में केस चल रहा है उसका भी, और सुना अभी भी धंधा कर रहा है। अगर कोई कानून इसके तहत नया आता है तो हम उनके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करेंगे, और कार्रवाई ऐसी होना चाहिए कि इनकी गाड़ियाँ जो हैं वो रास्ताती हों।
अच्छा सर, कई कई जो दुकान है, कंट्रोल है जहाँ अनाज बढ़ता है, उन लोगों की शिकायतें आया करती हैं, भाई खरीद लेते हैं सर वो लोग उपभोक्ताओं को पैसे देके।
नहीं, वो उनको ख़रीदने का नहीं, स्टॉक में अगर हमने जांच करी, स्टॉक में कम ज़्यादा पाया, जैसे अभी हमने जो है जांचें की थी पिछली बार 3 FIR salesman के ख़िलाफ़ करी हैं, अभी 3 इस महीने FIR करने का है हमारा, और आगे भी जांचें चलती रहेंगी, और अगर कोई अनियमितता पाई जाएगी तो उनके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई प्रस्तावित की जाएगी।
सर, क्या अभी आप राशिद खान की दुकान पर रेड डालेंगे क्या?
राशिद खान की दुकान पे तो अभी रेट नहीं आएगा समय तो उस पर भी डालेंगे।
और हम थोड़ा सा वेट करके,
अभी सूत्रों से ऐसी जानकारी मिली है कि वो वहाँ से सामान हटा रहा है।
हाँ हो सकता है हटा रहा हो, वो कार्रवाई हम करेंगे। वो जो है अगर गलत काम करने वाला होता है तो एक बार नहीं, वो करता रहता है, फिर उसके लिए कार्रवाई हो जाएगी, की जाएगी।
सर ये गाड़ी पे क्या कार्रवाई होगी फिलहाल?
अब इसकी जांच के बाद ही इसकी कार्रवाई।
अब ये गाड़ी चावल भरा हुआ है, उसमें करीब 30 कुंटल बता रहा है वो ड्राइवर। तो अपने फूड इंस्पेक्टर साहब हैं हमारे यहाँ के, जो उनको सूचना दे दी, वो आए भी हैं, वो जांच पड़ताल कर रहे हैं कि ये चावल कहाँ से आया और काय का चावल है और कोई गलत काम तो नहीं हुआ इसमें, इस संबंध में पूरी जांच वो कर रहे हैं।
सर आपके यहाँ की पुलिस थी जिन्होंने गाड़ी पकड़ी थी,
हाँ,
तो उनके बारे में क्या कहना है सर, उन्होंने जो ये काम किया?
नहीं वो उनके बारे में नहीं, वो तो फूड इंस्पेक्टर साहब वेरीफाई करेंगे उसको। फूड इंस्पेक्टर साहब उसकी जांच पड़ताल कर रहे हैं और वो बता पाएंगे कि क्या है, ये कोई नंबर 2 का काम तो नहीं हुआ इसमें, वैध है या अवैध है। वो उनके बताए अनुसार फिर जो है जांच करने के उपरांत जैसा बताएंगे वो। और ख़ुद भी सक्षम है हमारे फूड इंस्पेक्टर साहब, आगे वैधानिक जो भी कार्रवाई होगी हम आपको बताएंगे।